Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे greenwashing के बारे में। greenwashing के जोखिम से बचने के लिए आरबीआई के डिप्टी गवर्नर ने ग्रीन फाइनेंस पर टैक्सोनॉमी का आह्वान किया है, इसलिए ये चर्चा में है। greenwashing कोई नई प्रक्रिया नहीं है। इस शब्द का इस्तेमाल साल 1986 में पर्यावरणविद जे वेस्टरवेल्ड ने पहली बार सेव the towel movement की आलोचना में अपने एक लेख में किया था। अब हम देखेंगे greenwashing होता क्या है। कंपनियाँ प्रकृति के संरक्षण के लिए कोई ठोस या पक्का उपाय नहीं करती हैं, बल्कि इस तरह से प्रोडक्ट की मार्केटिंग करती हैं जैसे उनका प्रोडक्ट यदि ग्राहक खरीदता है तो वो प्रकृति को बचाता है। इस पूरी प्रक्रिया को greenwashing कहा जाता है। इस शब्द की उत्पत्ति व्हाइट वॉशिंग शब्द से हुई है, जिसका अर्थ है बुरे आचरण पर रोशनी डालने के लिए भ्रामक जानकारी का इस्तेमाल करना। इसी तरह गलत जानकारी देते हुए प्रोडक्ट को एनवायरनमेंट फ्रेंडली साबित करना greenwashing कहलाता है। greenwashing को उपभोक्ताओं को यह विश्वास दिलाने के लिए एक निराधार दावा माना जाता है कि कंपनी के उत्पाद पर्यावरण के अनुकूल है। कैम्ब्रिज डिक्शनरी के अनुसार greenwashing को यह भरोसा दिलाने के लिए डिजाइन किया गया है कि कंपनियों द्वारा एनवायरनमेंट की रक्षा के लिए जितना किया जा रहा है उससे कहीं ज़्यादा वो करती हैं। अब हम बात करेंगे greenwashing होने का कारण क्या है, क्यों की जाती है। तो अगर सिंपली इसका कारण ढूंढा जाए तो इसका कारण प्रॉफिट कमाना होता है। greenwashing में शामिल कंपनियाँ आमतौर पर उपभोक्ताओं को गुमराह करने के प्रयास में अपने दावों या लाभों को बढ़ा चढ़ाकर पेश करती हैं। कई रिपोर्ट्स में खुलासा हुआ है कि इस प्रोसेस में प्रकृति के सकारात्मक प्रभाव के लिए कंपनियाँ Business प्रैक्टिस नहीं लाती, इसके विपरीत वह प्रोडक्ट की एडवर्टाइजिंग पर हजारों रुपए खर्च करती है, जिसे ग्रीन मार्केटिंग या ग्रीन एडवर्टाइजिंग कहा जाता है। आज के मशीनीकरण के युग में अमीर से लेकर मिडिल क्लास हर वर्ग का आदमी केमिकल युक्त चीज़ों की जगह प्राकृतिक प्रोडक्ट को यूज़ करने की ओर अग्रसर है, क्योंकि लोगों को लगता है कि केमिकल युक्त चीज़ें उनके शरीर और एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचा रही है। इन्हीं सब वजहों के चलते ये तबका कंपनियों के बिछाए greenwashing के जाल में फंसता जा रहा है। कम वक्त में ही greenwashing एक ट्रेंड बनकर उभरा है। ग्राहकों को महसूस कराया जा रहा है कि उनके द्वारा खरीदा गया प्रोडक्ट प्रकृति को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, जबकि सच्चाई कुछ और ही होती है।
अब हम बात करेंगे greenwashing कैसे होती है। सेव द टॉवल मूवमेंट एक ऐसा मूवमेंट था जिसमें होटलों में टॉवल को ना धोकर उसके बार बार के इस्तेमाल को इको फ्रेंडली बताया जा रहा था। वहीं वेस्टरवेल्ड का तर्क था कि होटल्स को ये सब करना छोड़ sustainable एफर्ट्स पर कुछ काम करना चाहिए। खाद्य एवं पेय कंपनी नेस्ले द्वारा अपने प्रोडक्ट को एनवायरनमेंट फ्रेंडली बताया जाता है, लेकिन इसी कंपनी ने साल 2018 में कहा था कि वह वर्ष 2025 तक अपने प्रोडक्ट की पैकेजिंग को 100% तक रिसाइकलिंग और रीयूजेबल बनाने का प्रयास करेगी, जिसकी आलोचना कई पर्यावरणविदों ने की और उन्होंने कहा कि अब तक कंपनी द्वारा इस पर काम करने की प्लानिंग को साझा नहीं किया गया है। इस वादे के बावजूद वर्ष 2020 में तीसरी बार नेस्ले, Coca Cola और पेप्सी लगातार प्लास्टिक पैदा करने वाली कंपनियों में टॉप पर रही हैं। ऐसी ही एक प्रसिद्ध Car कंपनी फॉक्सवेगन द्वारा प्रकृति के बचाव में एक मुहिम चलाई गई थी, जिसमें वाहनों में पेट्रोल की बजाय डीजल का प्रयोग करने की अपील की गई थी और इसके लिए तर्क दिया गया था कि इससे प्रदूषण में कमी आएगी। इसके लिए फॉक्सवेगन के ही वाहन खरीदे ऐसा लोगों से कहा गया था, लेकिन जब जांच हुई तो पता चला कि कंपनी ने 11 मिलियन कारों में ऐसे डिवाइस फिट किए थे जिससे जांच के वक्त ये ना पता लग पाए कि Car से कितना प्रदूषण फैल रहा है। तो यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि greenwashing के नाम पर क्या लोगों को धोखा मिल रहा है? हमारे देश में भी ऐसी तमाम कंपनियां मौजूद हैं जो greenwashing के नाम पर लोगों को धोखा दे रही हैं। भारत के मार्केट में प्राकृतिक उत्पादों को बेचने में एक नाम रामदेव की पतंजलि कंपनी का है। पतंजलि के कुछ प्रोडक्ट जैसे शिवलिंग बीज और आंवला जूस टेस्टिंग के दौरान खरे नहीं उतरे थे। सूचना डाटा और बाजार मापन फर्म नीलसन की एक रिपोर्ट बताती है कि sustainable brands के लिए 66% उपभोक्ता ज़्यादा खर्च करते हैं। इसका मतलब है कि अभी भी लोग प्रकृति को बचाने के बारे में सोच रहे हैं। सूचना डेटा और बाजार मापन फर्म नीलसन की एक रिपोर्ट बताती है कि sustainable brands के लिए 66% उपभोक्ता ज़्यादा खर्च करते हैं। इसका मतलब है कि अभी भी लोग प्रकृति को बचाने के बारे में सोच रहे हैं। अगर हम निष्कर्ष की बात करें तो टेरा चॉइस एनवायरमेंटल मार्केटिंग के अनुसार 98% प्रोडक्ट ग्रीन वॉश्ड होते हैं, यानी कि 98% प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जिनको इको फ्रेंडली कहा जाता है पर वो होते नहीं हैं। और कभी-कभार जब कंपनियों का greenwashing में अपराध साबित हो भी जाता है तब वे उपभोक्ताओं के प्रति उसकी कोई जवाबदेही भी नहीं होती है। greenwashing पर्यावरण के अनुकूल उत्पादों की बढ़ती मांग को भुनाने का एक प्रयास मात्र है। greenwashing एक गलत धारणा बनाता है कि एक कंपनी या उसके उत्पाद पर्यावरण के अनुकूल है। वह अपने ग्रीन प्रोडक्ट के तथ्यों और विवरणों के साथ अपने दावों को पेश करते हैं।
वैश्वीकरण के बढ़ते युग में हमें greenwashing के प्रति भी सजग होने की आवश्यकता है। हम प्रकृति के अनुकूल सोचकर ग्रीन प्रोडक्ट खरीदते हैं, लेकिन हमें इस हरे झूठ से बचने की ज़रूरत है। उत्पाद खरीदते समय हमें उसकी पैकेजिंग पर ध्यान देना चाहिए। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.